हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग M11 की सिक्योरिटी की कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में। इन सभी सेटिंग को दोस्तों आपको अपनी डिवाइस में ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों तभी आप अपने डिवाइस को सिक्योरिटी दे सकते हो, अपने डाटे को लीक होने से बचा सकते हो। आजकल दोस्तों सभी इंटरनेट का यूज़ तो ज़रूर करते हैं। दोस्तों आपको अपनी डिवाइस की सिक्योरिटी ज़रूर करनी चाहिए, जिससे दोस्तों आप अपना डिवाइस को हैक होने से बचा सकते हो। सभी दोस्तों आप काम कर सकते हो अगर दोस्तों आप अपने फ़ोन में सिक्योरिटी वाली इंपॉर्टेंट सेटिंग कर कर रखोगे तो। दोस्तों ये सब सेटिंग आपके डिवाइस में मिल जाती हैं। आपने दोस्तों इन सेटिंग को कैसे करना है आज की इस वीडियो में आप सबको पता चलने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों आपने अपनी मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग को दोस्तों जब आप ओपन करोगे तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करना, आप सबको एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है। सभी सैमसंग डिवाइस में दोस्तों आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाती है, बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपने क्लिक करना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सबको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, अदर security settings. इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपने क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपकी बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको आज इस वीडियो में तीन ऐसी इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं setup up SIM card lock. यहाँ से दोस्तों आप अपने जो सिम होता है उसको दोस्तों यहाँ पर सिम को चूज़ कर कर लॉक कर सकते हो। मतलब कि दोस्तों अगर आपका फ़ोन गुम हो जाता है, कोई सिम ले लेता है, तो यहाँ पर दोस्तों अगर वो सिम कार्ड कर आपका चलाएगा तो उसको दोस्तों यहाँ पर कोड देना पड़ेगा। अगर दोस्तों आपका कोई सिम अगर किसी फ्रेंड को दे देते हो तो दोस्तों वहाँ पर वो आपके सिम का मिसयूज़ नहीं कर पाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन के जो सिम है उसको लॉक लगा दोगे तो दोस्तों वहाँ पर वो कोड मांगेगा। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर अपने जैसे डिवाइस को लॉक करते हो, यहाँ पर दोस्तों आप अपने सिम को भी लॉक कर सकते हो। बहुत ही सिक्योरिटी वाली सेटिंग है दोस्तों, आपने इसका यूज़ ज़रूर कर कर देखना है, बहुत ही दोस्तों आपके काम आने वाली है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट सेटिंग आपको देखने को मिल रही है, मेक पासवर्ड विजिबल। इस वाले ऑप्शन को दोस्तों अगर आप अनेबल रखते हो, वैसे तो दोस्तों आपने इसको अनेबल नहीं रखना है। अगर दोस्तों आप अनेबल रखोगे, जैसे कि दोस्तों आप अपने फेसबुक का पासवर्ड यहाँ पर दोस्तों ओपन करते हो तो यहाँ पर पासवर्ड दोगे, तो यहाँ पर दोस्तों जब आप अपना पासवर्ड टाइप करोगे, अगर दोस्तों आपका फ्रेंड साथ में खड़ा है तो उसको भी दोस्तों वो पासवर्ड देखने को मिल जाएगा, जिससे दोस्तों आपका डाटा लीक हो सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपने इस ऑप्शन को बंद रखना है, विजिबल कर देना है। मतलब कि दोस्तों जब आप पासवर्ड भरोगे तो वहाँ पर दोस्तों बिल्कुल भी किसी को देखने को नहीं मिलेगा, शो नहीं होगा। जो पासवर्ड दोस्तों आपको पता है वो आपको ही पता रहेगा, वहाँ पर दोस्तों स्टार स्टार में आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इसका भी दोस्तों आपने जरूर यूज़ करना है। तो नेक्स्ट सेटिंग जो दोस्तों आपको देखने को मिलती है डिवाइस एडमिन ऐप्स। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यहाँ पर दोस्तों आपने फाइंड माई डिवाइस पर ही अनेबल रखना है। किसी और दोस्तों डिवाइस का आपने यहाँ पर अगर कोई दोस्तों कोई अदर एप्लीकेशन यहाँ पर देखने को मिलता है, वहाँ पर दोस्तों आपने कट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों फाइंड माई डिवाइस पर ही क्लिक रखना है। यहाँ से दोस्तों आपका फ़ोन भी हैक हो सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इसका यूज़ दोस्तों आपने फाइंड माई डिवाइस पर ही क्लिक कर कर रखना है। ये दोस्तों तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग आपने अपने सैमसंग M11 में, सैमसंग के किसी और डिवाइस में भी दोस्तों जरूर करनी है। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको दोस्तों इन तीनों में से कौन सी सेटिंग सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है। उम्मीद करता हूँ आप सबको आज की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना।